क्या आपका भी face bleach करने से जल गया है? आपको फेस पे जलन हो रही है, इरिटेशन हो रही है, स्किन लाल हो गई है, स्किन पे रैशेज़ हो गए हैं। अगर ऐसी कोई भी प्रॉब्लम हो गई है तो आज की मेरी ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। Hello friends, welcome to my channel Rj beauty and lifestyle. तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपने स्किन पे bleach कर दी है और अब आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो रही है, जलन हो रही है, तो आज मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे बताऊंगी जो कि आप आसानी से घर पर ही कर सकते हो और आपको इसके लिए कोई ज़्यादा मार्केट की चीज़ों की भी ज़रूरत नहीं रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। आपने फेस पे bleach करी है और अब आपको फेस पे जलन हो रही है, तो आपको कुछ ऐसे ही घरेलू नुस्खे यूज़ करने हैं जिससे कि आपको आपकी स्किन पे कूलिंग इफेक्ट मिले, आपकी स्किन को ठंडक पहुंचे। ऐसी home remedies बताऊंगी जो कि आपकी स्किन पे कूलिंग इफेक्ट देगी और आपकी स्किन पे जो बर्निंग सेंसेशन हो रही है ना, उससे आपको रिलीफ दिलाएगी। तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट है एलोवेरा जेल। एलोवेरा एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो कि बहुत ही इजीली अवेलेबल भी हो जाता है और इसे यूज़ करना भी बहुत इजी होता है। स्किन में होने वाली जो भी प्रॉब्लम्स होती है ना बहुत सारी, जैसे रेडनेस, बर्निंग सेंसेशन, स्किन में इरिटेशन होना, इन सब से बहुत ज़्यादा रिलीफ दिलाता है। इसका जो वाइट पार्ट होता है ना, ये बहुत सारे प्रॉब्लम से हमें निजात दिलाता है। तो इसका ये वाइट पार्ट ही आपको यूज़ करना है क्योंकि इसमें एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ होती है। आप एलोवेरा जेल को डायरेक्टली अपने फेस पे यूज़ कर सकते हो और सर्कुलर मोशन में आपको इसकी मसाज करनी है और आधा घंटा इसे सूखने के लिए रख देना है। आफ्टर थर्टी मिनट्स आप इसे ठंडे पानी से वॉश कर देना। जब कंटिन्यू यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको बहुत ही बेहतरीन इसके रिजल्ट मिलने लगेंगे, बट आपको इसका कंटिन्यू यूज़ करना पड़ेगा तभी आपको इसका अच्छा रिजल्ट मिलेगा। नेक्स्ट जो रेमेडी है वो है ठंडा दूध। ठंडा दूध इसलिए यूज़ करना है क्योंकि इसमें एसिड्स के इफ़ेक्ट्स होते हैं जो कि हमारी स्किन में जो बर्निंग सेंसेशन होती है ना, जलन होती है, जलने से जो निशान हो जाते हैं, उसको कम करने में और मिटाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। और जब आप ठंडा दूध अपने फेस पे लगाओगे ना, तो इससे अगर आपकी स्किन में रेडनेस हो गई है ना, तो वो भी बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। तो आपको दूध को कॉटन बॉल में लेना है और इसे अपने फेस पे सर्कुलर मोशन में लगाना है और पंद्रह से बीस मिनट तक आपको इसे ऐसे ही लगा रहने देना है और उसके बाद में आपको ठंडे पानी से इसे वॉश कर देना है। आप जो रिज़ल्ट होगा ना, वो आप इमिडिएटली देख सकोगे कि कितना अच्छा आपको रिज़ल्ट मिलेगा। नेक्स्ट रेमेडी है आलू का छिलका। आलू के छिलके को हम हमेशा फेंक देते हैं क्योंकि हमें लगता है इसका कोई भी यूज़ नहीं होता है, लेकिन आलू के छिलकों में बहुत ही कमाल की हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है। तो आपको जो आलू के छिलके हैं ना, उसको आपके फेस पे या फिर आपको जहाँ पर भी जलन हो रही है वहाँ पर आपको इसे लगा देना है और आधे घंटे के लिए इसे ऐसे ही लगा रहने देना है और उसके बाद में आपको इसे ठंडे पानी से धो लेना है। एक दिन में दो से तीन बार आपको इस तरह से करना है और आपको जो स्किन में जलन हो रही है ना, उससे बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। नेक्स्ट फोर्थ रेमेडी है सैंडलवुड पाउडर, चंदन का पाउडर। चंदन जो होता है ना, उसमें बहुत ही अच्छी कूलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, इसीलिए जिनके pimples होते हैं उनको भी चंदन का पाउडर यूज़ करने की एडवाइस दी जाती है। तो इसमें बहुत ही अच्छी कूलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है। तो सैंडलवुड पाउडर को आपको गुलाब जल में मिक्स करना है और एक अच्छा सा पेस्ट बना देना है। और इसे जहाँ पर भी आपको जलन हो रही है, रेडनेस हो रही है या फिर आपको इरिटेशन हो रही है, वहाँ पर आपको इसे लगा देना है। इसकी थोड़ी मोटी परत आपको अपनी स्किन पे लगानी है और ताकि इससे आपको अच्छा बेटर रिजल्ट मिल सके। और उसके बाद में आपको जब ये अच्छे से सूख जाए तो ठंडे पानी से आपको वॉश करना है। याद रखना, जो भी रेमेडी आप अपने फेस पे लगा रहे हो उसे वॉश करने के लिए आपको ठंडे पानी का ही यूज़ करना है। तो इससे आपको स्किन पे और भी बेटर रिजल्ट मिलेंगे। आप इन चारों में से जो भी रेमेडी आपको इजीली अवेलेबल रहती है आप इजीली यूज़ कर सकते हो। आपको कोई भी आ, किसी से कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं तो आप उसे इजीली यूज़ कर सकते हो। और, और मैं आपको गारंटी लेती हूँ कि आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आपको थोड़ा पेशेंस रखना होगा क्योंकि home remedies के जो रिजल्ट्स होते हैं ना वो आपको एकदम से नहीं मिलते हैं, बट जो रिजल्ट मिलते हैं ना वो बहुत अच्छे होते हैं और परमानेंट होते हैं। इसलिए आप कंटिन्यू यूज़ करते रहिए, आपको इसके बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। सो या फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल रही हो और और भी इसी तरह की हेल्पफुल वीडियोस आप देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। बाय।